नमस्कार दोस्तों, डायबिटीज़ वीडियो सीरीज़ का ये पहला एपिसोड है। आ, मैं डायबिटीज़ वीडियो सीरीज़ उन लोगों के लिए ला रहा हूँ जो डायबिटीज़ के मरीज हैं, और मैं इसमें मेनली उस चीज़ में फोकस करूँगा कि किस तरह से फिज़िकल एक्टिविटी या फिर एक्सरसाइजेस आपको आपके शुगर को मैनेज करने में हेल्प करेगा। तो आज का ये पहला एपिसोड में हम कवर करेंगे कि आखिर ये डायबिटीज़ होता क्या है और इसके क्या डिफरेंट टाइप्स है और इन टाइप्स में क्या डिफरेंस, क्या अंतर होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहली बार अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस मैं लाते रहता हूं। तो सबसे पहली बात कि ये डायबिटीज़ होता क्या है। आ, सिंपल शब्दों में डायबिटीज़ यानी कि हमारे ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ जाना। हमारे ब्लड में एक ऑप्टिमल शुगर लेवल का ज़रूरत होता है। शुगर, शुगर जिसको हम लोग ग्लूकोज भी बोल सकते हैं, एक ऑप्टिमल ग्लूकोज लेवल का होना ज़रूरी है। ग्लूकोज को ही हमारे मसल्स के जो सेल्स होते हैं, हमारे बॉडी के जो टिश्यूज़ सेल्स होते हैं, वो उसे यूटिलाइज़ करता है और, और उससे एनर्जी जनरेट होता है। फिर हम कोई भी एक्टिविटी करते हैं। हम कोई भी एक्टिविटी, जैसे आप देख रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इन सब के लिए एक एनर्जी, एक ऊर्जा का ज़रूरत होता है। जिस तरह से एक बल्ब जलने के लिए एक इलेक्ट्रिसिटी का ज़रूरत होता है, वो एनर्जी होता है, इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी होता है। उसी तरह से हमारे शरीर को काम करने के लिए ऊर्जा का ज़रूरत होता है, जो कि हमें ग्लूकोज यानी कि शुगर के ज़रिए मिलता है हमारे ब्लड में। तो ब्लड में एक ऑप्टिमल लेवल में होना चाहिए। अगर वो ज़्यादा बढ़ जाए तो भी एक दिक्कत का बात है, अगर वो ज़्यादा कम हो जाए लेवल से तो भी वो दिक्कत का बात है। जब वो ज़्यादा बढ़ जाए तब उस कंडीशन को हम लोग डायबिटीज़ बोलते हैं, जिसे हिंदी में हम मधुमेह बोलते हैं। क्योंकि मधुमेह मतलब कि हमारे खून में मधु यानी कि शक्कर का बढ़ जाना। तो अब ये जो ऑप्टिमल लेवल है इसको कौन मेंटेन करता है, कैसे चेक होता है कि हमारे ब्लड में शुगर का लेवल ठीक ठाक रहे, सही मात्रा में रहे, ये कैसे कौन चेक करता है? इसको चेक करने के लिए इंसुलिन की ज़रूरत होती है। उन इंसुलिन जो कि हम हमारे पैंक्रियाज में एक बीटा सेल्स होता है। पैंक्रियाज एक ऑर्गन होता है जो हमारे एब्डोमेन के आसपास होता है। उस पैंक्रियाज से में बीटा सेल्स होता है और वो बीटा सेल्स एक इंसुलिन पदार्थ प्रोड्यूस करता है। वही इंसुलिन चेक करता है कि हमारा ब्लड शुगर लेवल ज़्यादा आगे ना बढ़े, ज़्यादा ऊपर ना जाए। तो जब ये इंसुलिन की मात्रा कम हो जाए या फिर जब ये उन इंसुलिन इंसुलिन का मात्रा तो सही मात्रा में प्रोड्यूस हो रहा है, मगर हमारा शरीर या हमारा सेल उसके लिए रेजिस्टेंट हो जाए, इनएक्टिव हो जाए, तब जाकर के हमारे ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ते जाता है, बढ़ते जाता है।
तो इसी के बेसिस पे हम लोग डायबिटीज़ को चार टाइप्स में डिवाइड कर सकते हैं। एक है Type1 diabetes, दूसरा है Type2 diabetes, उसके बाद है जेस्टेशनल डायबिटीज़ और थर्ड है प्री डायबिटिक्स। तो जेस्टेशनल डायबिटिक्स और प्री डायबिटिक्स ये एक इसको हम लोग Type2 के अंदर ही कंसिडर करके हम आगे बढ़ेंगे। जेस्टेशनल डायबिटीज़ यानी कि वो डायबिटीज़ जो कि प्रेग्नेंट लेडीज़ में होता है और ट्वेंटी फोर्थ ट्वेंटी सिक्स्थ मंथ के आसपास ये डायग्नोज होता है यूजुअली। यूजुअली उन प्रेग्नेंट मदर्स में जिनको पहले कभी कोई डायबिटीज़ की शिकायत नहीं थी, मगर जब वो प्रेग्नेंट होते हैं तब जाके जब, जब डायबिटीज़ होता है तो उसको हम लोग जेस्टेशनल डायबिटीज़ में कैटेगराइज करते हैं। एक प्री डायबिटिक दूसरा जो फोर्थ जो कैटेगरी है वो मतलब कि डायबिटिक का एक ऑप्टिमल लेवल होता है, उस लेवल से थोड़ा ज़्यादा है मगर वो उतना भी ज़्यादा नहीं है कि हम उनको डायबिटिक कहेंगे, यानी कि वो एक डेंजरस लेवल में है, कभी भी वो डायबिटिक में आ सकते हैं और प्री डायबिटिक में आ सकते हैं। तो उस लेवल को यानी कि वो नॉर्मल लेवल से थोड़ा सा ज़्यादा है मगर इतना भी ज़्यादा नहीं कि हम उसको डायबिटिक कहेंगे, तो उसको हम लोग प्री डायबिटिक के रूप में उसको हम लोग कैटेगराइज करते हैं। तो इन दोनों को हम लोग फ़िलहाल Type2 diabetes में हम लोग रखेंगे। तो अब बारी आता है कि एक Type1 diabetes और Type2 diabetes में क्या डिफरेंस है। देखिए दोनों में बहुत डिफरेंस है। Type1 diabetes मेनली इसमें क्या है कि इंसुलिन का सिक्रेशन ही बंद हो जाता है, यानी कि हमारे ब्लड में इंसुलिन का जो आप मैंने अभी अभी बताया कि हमारे ब्लड में इंसुलिन का क्या काम है, वो हमारे blood sugar level को चेक करता है, वो बढ़ने नहीं देता है उसको। तो जब हमारे पैंक्रियाज में ये इंसुलिन ही प्रोड्यूस नहीं होगा तो जाहिर सा बात है कि शुगर का लेवल बढ़ेगा और आपको डायबिटीज़ होगा। तो इसका कारण ये है कि हमारा शरीर में एक ऑटो इम्यून डिजीज़ होता है, ऑटो इम्यून डिजीज़ जो हमारे ही सेल्स को, हमारे ही यूज़फुल सेल्स को वो डिस्ट्रॉय कर देता है। तो जब ये ऑटो इम्यून डिजीज़ हमारे पैंक्रियास के बीटा सेल्स, मैंने आपको बताया था बीटा सेल्स इंसुलिन प्रोड्यूस करता है, उस बीटा सेल्स को डिस्ट्रॉय कर देता है तो इंसुलिन प्रोड्यूस होना बंद हो जाता है और फिर हमारे ब्लड में इन शुगर का लेवल बढ़ते जाता है और हमें शुगर हो जाता है। इसके उल्टा Type2 diabetes में क्या होता है कि Type2 diabetes में इंसुलिन का जो प्रोडक्शन है वो नॉर्मल लेवल पे हो रहा है, ठीक है, नॉर्मल लेवल पे हो रहा है, मगर क्या है कि हमारा सेल, हमारा जो बॉडी है वो इंसुलिन से रेजिस्टेंट हो जाता है, वो उससे इंटरेक्ट नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से blood sugar का लेवल बढ़ते जाता है। तो आ, ये तो था पहला difference. Second difference, type 1 diabetes usually बच्चों में या एडोलेसेंट्स में होता है और ये सडन ऑनसेट होता है क्योंकि ये एक ऑटो इम्यून डिजीज़ के ज़रिए होता है, इसीलिए ये सडन ऑनसेट यानी कि अचानक से बच्चों में दिखाई देगा कि उनको उनका वेट घट रहा है, वो पतले होते जा रहे हैं, उनका वेट घट रहा है, वो ज़्यादा थकान थकान सा उनको लगता है, फिर वीकनेस टाइप का लगता है, तो हो सकता है कि उसको शुगर का प्रॉब्लम है। इसके उल्टा type two diabetes usually adults लोगों में होता है, अबव 35 के उम्र के बाद होता है, और ये यूजुअली लाइफस्टाइल प्रॉब्लम्स के रिलेटेड होता है। यानी कि आप अगर इनएक्टिव लाइफस्टाइल है, आपको लंबे लंबे घंटों तक आपको बैठ करके काम करना होता है, या फिर आप सेडेंट्री लाइफस्टाइल जी रहे हैं, आप कोई एक्सरसाइजेस, कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रहे हैं, तो ये Type2 Diabetes होता है। इस वजह से जिसके आ, हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल, चर्बी जमना शुरू हो जाता है और जिसके वजह से हमारे ब्लड में शुगर का लेवल बढ़ते जाता है और हमें Type2 Diabetes हो जाता है। उसके बाद Type1 Diabetes बहुत रेयर होता है, वो 5 से 10% लोगों को ही होता है। लेकिन Type2 Diabetes बहुत वाइड स्प्रेड है, यानी कि 95 से लेकर के 80% लोगों को Type2 Diabetes का शिकायत होता है। मगर यहाँ एक राहत देने की बात यह है कि Type2 Diabetes को हम फिजिकल एक्टिविटी और एक्सरसाइजेस से हम इसको बहुत हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। और Type1 Diabetes में देखिए insulin का ही सिक्रेशन बंद हो जाता है, तो हमें रेगुलर वहाँ पे insulin का इंजेक्शन देना होता है, insulin का डोज देना होता है, ताकि blood sugar level उसका मेंटेन रहे। और ये तो था एक इन जनरल Type1 और Type2 में क्या डिफरेंस है, लेकिन इसका एक सिम्टम्स क्या होता है, एक ओवरऑल एक शुगर का या फिर एक डायबिटीज़ का सिम्टम्स क्या होता है।